नमस्कार, बहुत स्वागत आप सभी का। Zee Madhya Pradesh Chhattisgarh देख रहे हैं आप और आपके साथ मैं हूं कीर्ति दीक्षित। आवाज के अभिनय से हॉलीवुड फिल्मों में अपनी अपना जलवा बिखेरने वाली Neshma Chemburkar आज हमारे साथ मौजूद हैं। उन्होंने विभिन्न डबिंग प्रोजेक्ट जैसे हॉलीवुड फिल्मों, कार्टून एनिमेशन फिल्मों में काम किया है और विज्ञापनों में पिछले 35 सालों से हम उनकी आवाज को सुनते आ रहे हैं। बात करें फेमस कैरेक्टर्स की जिसमें उन्होंने अपनी आवाज दी है, उनमें एवेंजर्स की ब्लैक विडो, कार्टून में लिटिल सिंघम की inspector Kavya, Pokemon, Dragon Ball Z शामिल हैं। वेरी टैलेंटेड नेशमा छोटे बच्चों से लेकर बुजुर्ग मां तक के कैरेक्टर को अपनी आवाज देती हैं। Neshma Chemburkar को उनकी कलाकारी के लिए कई सारे अवार्ड्स भी मिल चुके हैं। तो आज उनसे बातचीत हम करेंगे और खास मेहमान हमारे साथ जुड़ गए हैं, Voice Queen Neshma Chemburkar. बहुत स्वागत है नेशमा जी आपका। नेशमा जी, आपने बहुत सारे ऐसे कैरेक्टर्स हैं जिनको अपनी आवाज दी है।
Thank you so much.
मैं आपसे सबसे पहले आपका फेवरेट कैरेक्टर जानना चाहती हूं और उसी की एक बार आवाज सुनना चाहती हूं।
जी आ, वैसे तो मेरे सारे कैरेक्टर्स मेरे फेवरेट हैं, बट सबसे डिफिकल्ट और सबसे चैलेंजिंग रहा है और सबसे फेमस भी रहा है वो है स्कारलेट जोहानसन का ब्लैक विडो, जो मार्वल सिनेमैटिक यूनिवर्स यानी एमसीयू में उन्होंने सारे दस के दस मूवीज़ में ब्लैक विडो का जो किरदार निभाया है उसमें हिंदी वॉइस मेरी ही है, तो वो मेरा सबसे बढ़िया और सबसे चैलेंजिंग अब तक का किरदार रहा है।
जी जी
और उसके लिए बहुत ही बेस वॉइस मुझे यूज़ करनी पड़ती है, सो वो कुछ इस प्रकार से होती है। क्या मैं आप, आप चाहती है कि मैं करके दिखाऊं आपको?
बिल्कुल बिल्कुल, हम बिल्कुल वो सुनना चाहेंगे।
<laughs> तो वो कुछ बेस में बात करती है। मेरी कोई फैमिली नहीं थी, फिर कुछ दोस्त मिले, एक फैमिली बन गई, लेकिन हम लड़ेंगे स्टीव, आखिरी सांस तक। <laughs>
बहुत शानदार है, मतलब सीरियसली अब सुनकर के ऐसा लगता है कि हाँ, इस तरह की आवाजें जो है वो हमने सुनी है फिल्मों में।
Thank you so much.
और बहुत सारे बच्चों के जो कार्टून्स होते हैं जिनसे बच्चे कनेक्ट होते हैं, कभी कभी हमने देखा है कि बुजुर्ग भी होते हैं और हर उम्र का एक व्यक्ति कनेक्ट होता है।
हम्म हम्म
उन कार्टून्स में आपने आवाज दी है और लिटिल सिंघम उसमें है, उसमें इंस्पेक्टर काव्या में आपने अपनी आवाज दी है, पोकेमॉन जिसको हर उम्र के बच्चों ने देखा है, हमने भी देखा है, ड्रैगन बॉल जी हमने भी देखा है, तो इनकी भी एक छोटी छोटी झलक जरूर दिखाइएगा।
बिल्कुल। बिल्कुल। <laughs> अच्छा, ज़रूर ज़रूर। वैसे पेपा पिग की मम्मी का भी आ, मम्मी के लिए भी मेरी आवाज़ है।
जी।
पेपा पिग के फ्रेंड्स जो हुए हैं डैनी डॉग और एमिली एलिफेंट, उनको भी मैं आवाज़ देती हूँ हिंदी में।
हम्म
तो कहाँ से शुरू करें? मे से शुरू करते हैं।
बिल्कुल।
पोकेमॉन में शुरुआत जब हुई थी पोकेमॉन की, तब मिस्टी के लिए भी मेरी ही आवाज़ थी।
हम्म
उसके बाद मुझे वो सीरीज़ छोड़नी पड़ी थी because of my delivery. उसके बाद मैंने मुझे बुलाया गया, फिर से ऑडिशन किया गया मे के लिए, और मे के लिए मुझे बहुत ही हाई पिच और बहुत ही स्वीट टोन पकड़ना पड़ता है। सो, कुछ इस प्रकार से है। हाय, मैं हूँ मे और चलो आज हम बैटल करते हैं ऐश के साथ, क्या तुम तैयार हो? वुहू! <laughs> इस तरह से कुछ होता है।
लिटिल सिंघम में इंस्पेक्टर काव्या मैं करती हूँ, जो कि छोटी बच्चियों में काफ़ी फेमस हुआ है ये कैरेक्टर। और काव्या हमेशा, मतलब वैसे तो वो बहुत ही कॉन्फिडेंट है एंड uh, सबसे बहुत प्यारी भी है, लेकिन uh, जब वो दुश्मनों के सामने होती है तो she is like ओए होए दूँ क्या घुमा के। <laughs> तो ये उसका तकिया कलाम है काव्या का। एंड पेपा पिग की मम्मी जो मैं करती हूँ वो मेरी तरह है, ममता से भरी। So she is always like चलो पेपा जॉर्ज आज कहाँ घूमने चले, चलो ना अब सोने का वक्त हो गया। या उसका डैनी डॉग जो उसका फ्रेंड है वो शुरू करता है, पेपा पेपा पता है आज क्या हुआ, हमने बहुत मजे किए, हमने ये किया वो किया। और साथ ही एमिली एलिफेंट जब बात करती है जो पेपा की दोस्त है, she is like पता है पेपा आज मैं स्कूल में गई थी, मैंने टिफिन में क्या खाया, एक बड़ा सा लड्डू। <laughs> समथिंग लाइक that.
बिल्कुल, बहुत बहुत अनुभव की जरूरत है इस तरह से। अगर मैं ये जानने की आपसे कोशिश करूं नेशमा जी कि अपने अनुभव को पहचाना कैसे आपने, मतलब पैंतीस साल मैंने सुना कि आप पैंतीस साल से ये काम कर रही हैं, तो कैसे आपने पहचाना कि हाँ मेरे मेरे अंदर इस बात का हुनर है और मुझे ये करना चाहिए, और उसके बाद आपने इतना ज्यादा जो काम किया है, कैसे पहचाना उसको?
हम्म। मुझे लगता है मुझसे ज़्यादा इस बात को पहचाना, इस हुनर को पहचाना मेरी माँ ने। तो मेरी मम्मी सुलभा मंत्री और मेरे पिताजी श्री नितिन मंत्री, आ, हमारा नेशमा थिएटर्स करके एक प्रोडक्शन हाउस था जहाँ पर पापा लिखते थे। मैं बहुत ही छोटी थी, या फिर मैं मेरे जन्म के पहले से ये था आप कह सकते हैं। और मेरा जन्म हुआ, मेरा नाम रखा गया तभी नेशमा, हालांकि नेशमा नाम मेरे पापा का है, नितिन श्याम मंत्री का कॉम्बिनेशन नीशा का नेशमा किया गया है, मुझे ये नाम दिया गया।
जी।
एंड uh, पापा, मम्मी पापा दोनों भी ग्रेट एक्टर्स थे, TV and Marathi film industry and theatre के, एंड साथ साथ डबिंग भी करते थे। और आप कह सकती है ये एक्टिंग एंड वॉइसिंग खून में ही आई है मुझे।
जी।
तो चार साल की उम्र से मेरा पहला डबिंग प्रोजेक्ट मैंने शुरू किया जब मैं चार साल की थी। एंड किसी और लड़के को लेके गए थे वो डबिंग करने के लिए, दैवत मूवी थी अशोक सराफ जी की। और तब जाके अफसोस कि उस लड़के को परफॉर्म वो कर नहीं सका because वो बहुत ही गावरान टोन था, गावठी लैंग्वेज थी। और मम्मी ने कहा वो नहीं कर रहा है नेशमा, तुम शुरू हो जाओ। और तब से जो हेडफोन पहना और तब से एक as a child voice artist मेरा सिलसिला शुरू हुआ। उसके बाद अलग अलग किरदार निभाती गई। At the age of 17 I dubbed for main heroine, then Scooby Doo में वेल्मा के लिए डब किया, फिर पावरपफ गर्ल्स में ब्लॉसम, किम पॉसिबल, कितने सारे सीरीज़, कितने सारे कार्टून्स। और एक मम्मी का विश्वास था कि नेशमा तुम कर सकती हो। एंड येस, ऑब्जर्वेशन के ज़रिए और अपनी रेंज को ढूंढते ढूंढते मैं भी सीखती गई। और आज मेरी वॉइस एज आप कहूँ, अगर मेरी age is 47 but my voice age या my voice range is from 3 years to 85 years.
जी।
तो अलग अलग किरदार निभा रही हूँ अलग अलग उम्र के।
बहुत बहुत खूब है जी। अनेशमा जी, अभी आपने स्कूबी डू का जिक्र किया, तो उसमें वो कौन सा कैरेक्टर था जिसकी आपने आवाज निकाली है, उसको भी हम सुनना चाहेंगे।
वॉइस मुझे कम सुनाई दे। मैंने वेल्मा को डब किया था, वेल्मा डिंकली, और वो कुछ इस तरह से कहते, जिंकीज चलो आज हम कुछ करते हैं, आज हम इसका हल निकालते हैं, जिंकीज।
जी। हम्म।
That was Velma.
जी। आ, जिस तरह से अभी आप आ, कई सारी आवाजें हमने सुनी है नेशमा जी, इससे कनेक्टिविटी कितनी ज्यादा बढ़ती है आपको? क्योंकि आपने कहा कि मैं एक छोटे से बच्चे की उम्र की आवाज से लेकर के एक जो बुजुर्ग व्यक्ति है उसकी आवाज तक निकाल सकती हूँ, तो ये कनेक्ट करने में कितना ज्यादा आपको फायदा पहुंचाता है?
I think it helps a lot. मैं भी कनेक्ट कर सकती हूँ बिकॉज ऑब्जर्वेशन के ज़रिए ही मैं ये सब कर पाती हूँ।
हम्म।
और अगर uh, हमें इसी basically this is all because of observation, observing the character, जो भी जिस भी किरदार को हम अपनी आवाज़ दे रहे हैं उसकी बॉडी लैंग्वेज को समझना, उसके वॉइस टेक्सचर को समझना, ये बहुत ज़रूरी होता है।
हम्म।
Not just that, I have dubbed for celebrity artist also like Madhuri Dixit या करीना कपूर।
hmm.
उस वॉइस टेक्सचर को समझना, उनके उस स्टाइल को समझना, उनके अंदाज को समझ के हम करते हैं। We are not mimicry artist, dubbing artist is not mimicry artist.
ji. हम्म।
ये सबसे पहले हम बताना चाहेंगे, वी आर वॉइस एक्टर्स, हम एक्टिंग करते हैं अपने आवाज़ के ज़रिए।
हम्म। आपने अभी जिस तरह से कहा कि माधुरी दीक्षित हैं या करीना कपूर हैं, इनके लिए भी आपने काम किया है, तो एक डायलॉग उनका भी हो जाए तो वो भी हम सुनना चाहेंगे।
हम्म। नहीं, वही मैंने कहा <laughs> मैं मिमिक्री आर्टिस्ट नहीं हूँ, तो उनका टेक्सचर मैं ऐसे याद नहीं रख
नहीं, आपने जिस तरह से कहा कि हाँ उनके लिए डब किया है, तो जो डब किए हैं जो भी वो लाइंस होंगी।
उनके लिए। हाँ, मैंने मतलब एक्वा गार्ड में अगर <laughs> माधुरी दीक्षित का उनका एक अपना बहुत ही बढ़िया स्टाइल है, मैं बहुत बड़ी फ़ैन हूँ and I don't want to मौका, अगर कुछ गलती हो गई तो मुझे <laughs> वो ये करेंगी।
जी। ओके। हम्म।
बट येस, एक्वा गार्ड की एक एड के लिए जहाँ डबल रोल है उनका, एक्वा गार्ड डबल रोल ऐसे कुछ उन्होंने किया हुआ है।
हम्म।
अगर हेडफोन्स होते हैं और अगर मैं उनकी आवाज़ सुन पाती हूँ तो इमीडिएटली एक कॉपी कैट की तरह मैं वो टेक्सचर निकाल पाऊंगी, वो ज़्यादा ईजी रहेगा मेरे लिए।
जी। ठीक है नेशमा जी, एक सवाल मेरा है कि जिस तरह से कई सारे कार्टून कैरेक्टर्स होते हैं या फिर जिस तरह से आपने बोला कि कई सारे ऐसे रोल्स हैं, चाहे ब्लैक विडो का हो, ये आ, क्या एक जो कलाकार है वो खुद से उसका चॉइस होता है कि उसे किस तरह की उसमें वॉइस देनी है, या पहले से ये बताया जाता है?
हम्म हम्म
कैसे डिफ्रेंशिएट करते हैं कि हर एक कार्टून कैरेक्टर की एक अलग आवाज होनी चाहिए ताकि लोग उससे कनेक्ट कर पाएं?
हम्म।
हर एक आ, जो रोल है चाहे वो किसी व्यक्ति का हो, उसकी आवाज कैसे अलग होनी चाहिए, कैसे डिफरेंट होनी चाहिए?
देखिए, हम तो सिलेक्ट नहीं करते, हमें बुलाया जाता है, प्रॉपर ऑडिशन किया जाता है।
हम्म।
और अगर ये डबिंग है, मतलब डबिंग इज़ ऑलरेडी किसी ने काम किया हुआ है, लोकलाइजेशन के लिए हम डबिंग करते हैं, एज इन लिपसिंग करते हैं तो ऑलरेडी पायलट में वो काम किसी और ने किया हुआ होता है, किसी और एक्टर ने।
हम्म।
हमें बस उन्हें कॉपी करना है, उनके परफॉर्मेंस को कॉपी करना है, उनकी आवाज़ के टेक्सचर को कॉपी करना होता है। तो हमें ऑडिशन के लिए बुलाया जाता है तो जो डायरेक्टर्स होते हैं, सुपरवाइजर्स होते हैं, अब उनको मालूम है मेरा हुनर पता है, मेरा टैलेंट पता है, मैं किस तरह से मॉड्यूलेट कर सकती हूँ ये पता है, तो उस हिसाब से they will call मी, वो मुझे बुलाएंगे, आ, मैं जाके ऑडिशन दे दूंगी। जैसे मैंने नेटफ्लिक्स के लिए क्राउन सीरीज जो इतनी फेमस हुई है क्वीन एलिजाबेथ के लिए, यंग क्वीन एलिजाबेथ के लिए मैंने दोनों सीजन में मेरी आवाज़ है, और ऐसे कई सारे प्रोजेक्ट्स हमने किए हैं। आ, लेकिन जब फ्रेश एनिमेशन होता है, ओरिजिनल एनिमेशन जैसे लिटिल सिंघम हुआ या ऐसे कई सारे, अभी एक और मेरा प्रोजेक्ट आने वाला है बट उसके बारे में मैं बोल नहीं सकती क्योंकि कॉन्ट्रैक्ट साइंड है। बट लिटिल सिंघम का एक्सपीरियंस बताऊं तो उसमें एक कैरेक्टर स्केच दिया होता है और लाइंस होते हैं, तो वहाँ पर हमें किसी की आवाज़ नहीं सुनाई देती कि जिसे हम फॉलो कर सके या जिसे हम कॉपी कर सके। तो उस समय वहाँ पर जो क्रिएटिव होते हैं, डायरेक्टर होते हैं, वो हमें बताते हैं, हम कुछ दो तीन आवाज़ें ट्राई करते हैं जिससे वो कैरेक्टर उभर के आ सके, निखर के आ सके, उस कैरेक्टर की आवाज़ हमें बननी पड़ती है। और जैसे इंस्पेक्टर काव्या का मुझे एज ग्रुप बताया गया था कि ये इस तरह का एज ग्रुप है, इस तरह से बात करेगी, कॉन्फिडेंट है, ये है वो है, उस हिसाब से उस कैरेक्टरिस्टिक को जान के समझ के हम एक अलग आवाज़ देते हैं उस किरदार के लिए। और फिर जब एनिमेशन बन के आता है then we go on and continue with that tone, तो हमें वही टोन मेंटेन करना पड़ता है।
जी नेशमा जी, मेरा एक और सवाल आपसे रहेगा कि आपने कहा कि काम की जो शुरुआत थी और कहीं ना कहीं जो मेरे हुनर की पहचान थी वो मेरे माता पिता ने करी है। आ, इंडिया की बात करते हैं तो कहीं ना कहीं बहुत एक ओपन मार्केट होती है, यहाँ पर आपको पहचान मिलती है। बाहर की बात करते हैं, बॉलीवुड की फिल्में हैं, बॉलीवुड के जो आ, हमने सीरीज देखी है, जिस तरह से आपने जिक्र किया कि उनमें भी आपने आवाज दी है, तो वहां तक पहुंचने का सिलसिला कैसे हुआ?
वही हुआ ना, देखिए काम के जरिए, मैं तो कहूँगी मैं खुद नहीं बोलती, मेरा काम बोलता है। तो मेरे काम, अच्छा काम करेंगे तो आपको अच्छे जगह से बुलावा आएगा, आपको ऑप्शंस खुल जाते हैं। लाइक इतने सारे, not just Bollywood के या हॉलीवुड की सीरीज, बट मैंने वॉइस इंडस्ट्री के हर टाइप में काम किया है। भले वो आईवीआर हो, चैनल प्रोमो हो, आ, वो नैरेटिव हो, वो एड हो, वो रेडियो स्पॉट हो, वो ऑडियो डिस्क्रिप्शन हो, वो मूवीज़ हो, हर तरह के पॉडकास्ट हो, हर तरह के टाइप में मैंने आवाज़ दी है और अलग अलग भाषाओं में भी दी है। ऐसा नहीं कि सिर्फ हिंदी, इंग्लिश या मराठी में, मैंने भोजपुरी, बांग्ला, गुजराती, पंजाबी, सारे आवाज़, सारी भाषाओं में भी मैंने डब किया है। तो मुझे लगता है कि आप अप्रोच नहीं करते, आपका काम अप्रोच करता है और आपका अच्छा काम ही आपको दूसरा अच्छा काम दिलवाता है।
जी आ, मैं भी आपसे कोई एक डायलॉग सुनना चाहती हूँ। आपने बताया कि बहुत सारे जिसमें आपने काम किया है, लेकिन एक पर्सनल फेवरेट होना चाहिए किसी मूवी का जो मैं सुनना चाहूंगी वो।
किसी मूवी का आ, सच को <laughs> ऐसे कुछ याद नहीं आता बट uh, मैं ये ज़रूर कहूँगी अगर uh, जैसे आवाज़ हर जगह है तो अगर हम uh, अगर हम फ़ोन करते हैं मुंबई में अगर आप मुझे कभी फ़ोन करो तो वोडाफोन में uh, इस तरह से कुछ आवाज़ आती है आपने जिस नंबर पर कॉल किया है वो कृपया किसी अन्य कॉल पर व्यस्त है कृपया दोबारा कॉल करें।
जी। हम्म। जी। हम्म।
The number you have dialled is busy on another call please try again later. ये मेरी आवाज़ नहीं है बट इस तरह से बोलते हैं आईवीआर्स होते हैं या फिर हम मुंबई के अगर स्टेशन में जाएं रेडियो अपना ट्रेन्स में आवाज़ आती है कि पुढ़िल स्टेशन घाटकोपर, नेक्स्ट स्टेशन घाटकोपर, अगला स्टेशन घाटकोपर।
जी।
तो इस तरह से हर स्टाइल एक होती है, हर एक आ, प्रकार के वॉइस इंडस्ट्री के there is a different style assign to that particular type. वो करने में बहुत मज़ा आता है। जैसे एनिमेशन में अलग अलग तरह के आवाज़ें करते हैं, जैसे मिकी माउस की एक राउंडिश वॉइस होती है, मुस्का मुस्का मिकी माउस, इस तरह से high pitch and round. Shinchan के अगर वॉइस है कि क्या कर रहे हो, अरे चलो ना करते हैं, या डोरेमोन। मैंने ये किरदार नहीं किए बट This my observation, और ये सुन के ऑब्जर्व करके हमें रोज़ हमें सीखना पड़ता है।
जी।
कहते हैं कि आवाज़ ही पहचान होती है, जैसे मेरी आवाज़ मेरी पहचान है, बट मैं ये कहती हूँ अगर आप मेरी आवाज़ नहीं पहचान सकते तो यही मेरी पहचान है।
हम्म।
That shows how versatile I am, that shows how an all-rounder I am.
बिल्कुल, बहुत खूब, बहुत अच्छी बात आपने कही है और कहीं ना कहीं इसका फायदा भी आपको मिलता होगा। एक मजाक के तौर पर अगर कहें तो अगर किसी को आपको बताना है कि मैं नहीं हूं तो आप फोन करके बोल सकते हैं किसी की भी आवाज में कि आपने अभी मुझे मुझसे बात नहीं हो रही, किसी और से बात हो रही है, और बहुत इजीली वो इंसान ये मान जाएगा। फिलहाल बहुत शुक्रिया आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए नेशमा जी, और जिस तरह से आपने अपनी आवाज का हुनर यहाँ पर बिखेरा है उसके लिए बहुत शुक्रिया आपका।
बिल्कुल जी, thank you.